Imamganj में Chirag पासवान खेल तो खेल लिए, लेकिन उस खेल का जो मंसूबा था उसमें वो सफल नहीं हो पाए। आखिरकार जीतन राम मांझी की बहू Deepa Manjhi चुनाव जीत ही गई। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। Bihar के चार विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे आ गए। चार के चार सीटों पर NDA की जीत हो गई। राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी अपना किला बचाने में भी कामयाब नहीं हो पाई। इस वीडियो में हम बात करेंगे imamganj की, और imamganj की बात करने से पहले वहां के वोट प्रतिशत को देख लीजिए, किस पार्टी को किस उम्मीदवार को कितना वोट मिला है। सबसे पहले Deepa Manjhi जो वहां से चुनाव जीती है, NDA की कैंडिडेट, उनको कुल वोट मिले हैं तिरपन हजार चार सौ पैंतीस वोट। आरजेडी के रोशन मांझी को वोट मिले सैंतालीस हजार नौ सौ, माफ कीजिएगा, सैंतालीस हजार चार सौ नब्बे वोट मिले हैं। आरजेडी दूसरे स्थान पर, और Deepa Manjhi जो चुनाव जीती है वो पाँच हजार नौ सौ पैंतालीस वोटों से Deepa Manjhi चुनाव जीती है। इसके अलावा जनसुराज जितेंद्र पासवान को वोट मिले हैं सैंतीस हजार एक सौ तीन वोट जितेंद्र पासवान को मिले हैं। जनसुराज मत जोड़िए, जितेंद्र पासवान जो पासवान समाज से आते हैं उनको सैंतीस हजार एक सौ तीन वोट मिले हैं। एक बड़ा वोटों का हिस्सा जो है वो जनसुराज जितेंद्र पासवान को imamganj में मिला है। अब Chirag के खेल को समझ लीजिए, जिस खेल को खेल तो लिए लेकिन मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। दरअसल Chirag पासवान को प्रचार करने के लिए imamganj में जीतन राम मांझी, उनके बेटे Bihar सरकार में मंत्री संतोष सुमन हो, भाजपा के डिप्टी सीएम हो सम्राट चौधरी, या फिर प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल की बात कर ली जाए, जेडीयू के तमाम बड़े नेताओं की बात कर ली जाए, एक एक करके सभी नेताओं ने फोन किया कि Chirag जी आप बाकी तीन सीट पर प्रचार कर रहे हैं, imamganj भी आकर प्रचार कर लीजिए ताकि NDA के सहयोगी जो दल हैं, Deepa Manjhi जो कैंडिडेट है उनकी जीत आसान हो जाए, क्योंकि यहाँ पर पासवानों की बड़ी आबादी है, बीस से पच्चीस हजार पासवानों की आबादी है और सोलह से सत्रह हजार वोट जो है वो पोल होता है, मतलब कि बड़ी भूमिका पासवानों की है। Chirag पासवान ने Deepa Manjhi या फिर यूं कहें कि अपने सहयोगी दल के लिए प्रचार करने imamganj में नहीं जाते हैं। इसके पीछे का कारण क्या था? कारण बहुत स्पष्ट था, Chirag पासवान और जीतन राम मांझी के बीच में नहीं बनती है, लड़ाई है। लड़ाई इस बात की कि जब सुप्रीम कोर्ट ने एससी एसटी आरक्षण को लेकर सुझाव दिए थे, फैसला सुनाया था, तब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पक्ष में जीतन राम मांझी थे और विरोध में Chirag पासवान थे। दोनों नेताओं के बीच जुबानी जंग खूब हुई थी, दोनों नेता एक दूसरे को खूब कोस रहे थे। इतना ही नहीं बल्कि उसके बाद कई मौके पर जीतन राम मांझी ने रामविलास पासवान का राजनीतिक तौर पर उत्तराधिकारी उनके छोटे भाई पशुपति कुमार पारस को बताया। इस बात को लेकर Chirag पासवान खासा नाराज थे जीतन राम मांझी से।
और यही बड़ी वजह थी कि चिराग पासवान चाहते थे कि जीतन राम मांझी को झटका दिया जाए imamganj में चुनाव हराकर, और इसीलिए वो imamganj में चुनाव प्रचार करने नहीं गए ताकि पासवानों का वोट जो है वो जीतन राम मांझी को नहीं मिले और स्वजातीय होने के कारण प्रशांत किशोर के उम्मीदवार को जितेंद्र पासवान को पासवानों का वोट मिल जाए और जीतन राम मांझी की बहू चुनाव हार जाए। लेकिन पासवानों का वोट वाकई में जीतन राम मांझी की बहू को नहीं मिला, NDA कैंडिडेट को नहीं मिला। पासवानों का वोट किन्हें मिला? पासवानों को वोट मिला जितेंद्र पासवान को, जो जनसुराज के उम्मीदवार थे। लेकिन इसके बावजूद भी जीतन राम मांझी की बहू चुनाव 5000 से अधिक वोट के अंतर से चुनाव जीत जाती है। चूंकि मांझी की बड़ी आबादी है, इसके अलावा अपर कास्ट का वोट भी पूरी तरीके से जीतन राम मांझी की बहू NDA कैंडिडेट को मिल गया। चिराग पासवान उन तमाम चीजों का बदला जो है imamganj के परिणाम से लेना चाहते थे। चिराग चाहते थे कि भाई जीतन राम मांझी को बड़ा झटका लग जाए, जीतन मांझी को लगे कि चिराग से बैर सही नहीं है, चिराग से दुश्मनी सही नहीं है। लेकिन क्या हुआ? हुआ वही जो लिखा था। चिराग पासवान बेशक पासवानों को गोलबंद करने में सफल हो गए। और खबर यह भी थी, क्योंकि हमने आपको पहले भी बताया, हमारे जो सूत्र हैं, जो पार्टी के बड़े नेता भी हैं, उन्होंने कहा था कि चिराग पासवान ने बहुत स्पष्ट कह दिया तमाम नेताओं को कि कोई भी नेता imamganj नहीं जाएगा प्रचार करने के लिए, क्योंकि जीतन राम मांझी से मेरी नहीं बनती है। वो अलग बात है कि मेरे सहयोगी दल है, बावजूद भी हम उनको जिताने के लिए नहीं बल्कि हराने की रणनीति पर काम करेंगे। और इसीलिए उन्होंने वोटिंग से तीन दिन पहले अपने तमाम जो, अ, वहां के नेता थे imamganj के, उस जिले के जो नेता थे, उनके साथ मीटिंग करते हैं और एक मैसेज अपने कैडर तक पहुंचाते हैं, पासवानों तक, कि पासवान जाति के जो वोटर हैं वो NDA के कैंडिडेट को नहीं बल्कि स्वजातीय उम्मीदवार जितेंद्र पासवान जो जनसुराज उम्मीदवार है उनको वोट करेंगे। और वही हुआ। लेकिन मकसद जो था चिराग पासवान का, उस मकसद में वो कामयाब नहीं हो पाए। चिराग ने पासवानों का वोट बेशक NDA को ट्रांसफर नहीं कराया, बावजूद भी जीतन राम मांझी की बहू 5000 से अधिक वोटों के अंदर से चुनाव जीत जाती है। और अब असली लड़ाई NDA के अंदर शुरू होगा, जिसका असर 25 के विधानसभा चुनाव पर भी देखने को मिलेगा। क्योंकि जब आप हमको हराने की कोशिश करेंगे, रणनीति बनाएंगे, तो हम भी आपके खिलाफ कुछ ना कुछ तो करेंगे जरूर। और जीतन राम मांझी चुप बैठने वालों में से नहीं है। एक्शन के तुरंत बाद रिएक्शन दिखता है और आपको दिखेगा जीतन राम मांझी का अब तक कोई बयान नहीं आया है, बयान आएगा और उसमें दिखेगा कि चिराग पासवान को लेकर उन्होंने क्या बोला।
बहुत स्पष्ट है, जीतन राम मांझी इन सब चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। वो अलग बात है कि भाई चुनाव था तो वो चुप्पी साध बैठे थे, लेकिन अब जो खबर आ रही है कि जीतन राम मांझी की तरफ से भी रिएक्शन होगा और हो सकता है कि आगामी विधानसभा चुनाव चिराग की पार्टी जहां जहां लड़े चुनाव वहां वहां जीतन राम मांझी भी खेल कर दे। राजनीति में ऐसा होता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है और ऐसा हुआ imamganj में। चार के चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव में NDA की प्रचंड जीत हो गई, NDA ने जीत हासिल कर ली। चिराग पासवान बेशक तमाम उम्मीदवार, जीते हुए उम्मीदवारों को शुभकामना दे रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर सब कुछ ठीक नहीं है। NDA के अंदर बहुत कुछ ठीक नहीं है। imamganj का जो परिणाम है वो इस बात को ज़रूर दर्शाता है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं imamganj को लेकर, चिराग पासवान के स्टैंड को लेकर? आप भी अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।